अगर आपने अभी तक इंस्टाग्राम का Professional Account नहीं बनाया तो भाई इंस्टाग्राम Use करने का कोई फायदा नहीं है। ना रील अपलोड करने से आपका कोई फायदा होगा और ना आपको पता चलेगा कि आपका रील वीडियो वायरल होगा या नहीं। पहले मैं आपको इंस्टाग्राम का Professional Account बनाना सिखाऊंगा, उसके बाद इसके फायदे बताऊंगा, उसके बाद आप यही बोलोगे कि काश पहले पता होता। तो चलिए बताता हूं कि कैसे आप Professional Account बना सकते हो। तो सबसे पहले आपको अपनी प्रोफाइल में आ जाना है। जैसे मैंने एग्जांपल के एक, एक नया अकाउंट बना लिया बिल्कुल। तो आपको यहाँ पे ऊपर की तरफ थ्री लाइंस पर क्लिक करना है अपनी प्रोफाइल में आने के बाद। तो जब आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा आएगा। तो आपको यहाँ पे सेटिंग एंड प्राइवेसी पर क्लिक करना है। तो जब आप यहाँ पे क्लिक करोगे इसके बाद ध्यान से देखना, एक एक चीज को बड़े ध्यान से देखना और एक स्टेप को भी मिस मत करना। कभी कोई स्टेप मिस कर दो और गलत चीज वहां पे डाल दो तो फिर बेकार हो जाएगा। तो अभी आप यहाँ पे देखो, नीचे की तरफ आपको चलते रहना है, चलते रहना है, चलते रहना है। तो आपको यहाँ पे कहीं पे भी लिखा हुआ दिखाई देगा अकाउंट टाइप एंड टूल्स। बिल्कुल ऐसा ही आपके मोबाइल में भी आएगा। जब आप इंस्टाग्राम की सेटिंग ओपन करोगे तो आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। देखो यहाँ पे आपको क्लिक करते ही कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे एक एक चीज को बड़े ध्यान से देखना। यहाँ पे लिखा हुआ है स्विच टू Professional Account और एक लिखा हुआ है ऐड न्यू Professional Account. तो आपको न्यू ऐड नहीं करना, जो आपका इंस्टाग्राम अकाउंट है इसी को Professional Account बनाना है। तो आपको इस वाले ऊपर वाले पर क्लिक कर देना है। जब आप यहां पे क्लिक कर दोगे तो कुछ ऐसा आएगा। तो नीचे आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है, फिर आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है, फिर आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है, फिर आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। अब यहां पे देखो बहुत सारी कैटेगरीज आ गई। अब ये कौन सी कैटेगरी है? मान लो भाई आप एक वीडियो क्रिएटर हो, सिर्फ आप वीडियोस बनाते हो, तो आपको नीचे की तरफ जाना है। यहाँ पे लिखा हुआ है वीडियो क्रिएटर, तो आपको इसको सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप वीडियो क्रिएटर हो, अगर आप गेमिंग से रिलेटेड वीडियोस अपलोड करोगे तो यहाँ से गेमर सिलेक्ट कर लो। उसके बाद यहाँ पे देखो अगर आप एक एडिटर हो तो यहाँ से एडिटर सिलेक्ट कर लो। तो अभी आप वीडियो क्रिएटर हो, सिर्फ वीडियोस बनाते हो, तो आपको यहाँ पे वीडियो क्रिएटर पर सिलेक्ट करना है। और ऊपर एक ऑप्शन आ रहा है डिस्प्ले ऑन प्रोफाइल। तो अगर आप इसको ऑन कर दोगे तो जो वीडियो क्रिएटर आपने यहाँ पे सिलेक्ट किया ये आपका प्रोफाइल पे भी शो होगा। कोई आपकी प्रोफाइल पे विजिट करेगा वहां पे भी शो करेगा। तो चलिए मैं इसको डन पर क्लिक करता हूं। डन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे 30 सेकंड ले सकता है, कभी-कभी लेता है। तो आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, एक तो हो गया क्रिएटर और एक हो गया बिजनेस। मान लो भाई आप बिजनेस पर्पज से बना रहे हो कि आपको अपने इंस्टाग्राम पेज से बिजनेस करना है, अपने प्रोडक्ट सेल करने हैं, तो आपको बिजनेस अकाउंट बनाना पड़ेगा, उसके बाद डिटेल एंटर करनी पड़ेगी। लेकिन हमें तो भाई अपनी रील्स वगैरह वायरल करनी है, उसका एनालिटिक्स वगैरह देखना है, तो आपको क्रिएटर वाले को सिलेक्ट करना है, नीचे से आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। तो इतना करने के बाद आपको बस ओके पर क्लिक करना है। तो यहाँ पे देखो ध्यान से आपके सामने आएगा यहाँ पे कुछ ऐसा। तो आपको पूरे 5 स्टेप कंप्लीट करने हैं। फर्स्ट स्टेप ये अपनी प्रोफाइल कंप्लीट करनी है, सेकंड आपको ये कंप्लीट करना है, थर्ड आपको ये, फोर्थ ये, फिफ्थ ये, तो इनको सारों को कंप्लीट करने पड़ेंगे। तो पहले वाले पर जब आप क्लिक करोगे कंप्लीट your profile पे, तो इतना क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपना नेम एंटर करना है, बायो एंटर करना है। तो चलिए करता हूँ। सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना नेम एंटर करना है, जो भी आपका नाम है। अगर आपका कोई यूट्यूब चैनल है और आप यहाँ पे लिंक वगैरह भी ऐड करना चाहते हो कि कोई मेरे इंस्टाग्राम पर आए और वो मेरे यूट्यूब पर भी चला जाए, तो आपको यहाँ पे ऐड लिंक पर क्लिक करना है। जब आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो भाई आप यहाँ पे ऐड एक्सटर्नल लिंक पर क्लिक करना, बस आपको यहाँ पे यूआरएल डाल देना है, यहाँ पे वो लिंक डाल देना है। तो अभी मैं अपने चैनल पे आ गया और इसका लिंक मैंने यहाँ से कॉपी किया। कॉपी करने के बाद यहाँ पे बस इसको पेस्ट कर देना है और आप अपने चैनल का नाम चाहो वो भी लिख सकते हो। तो इतना करने के बाद ऊपर टिक पर क्लिक करो, तो अब देखो यहाँ पे आपका एक लिंक भी ऐड हो गया। तो बायो मैंने सिर्फ अभी इतना ही लिखा है, आप इसको अच्छे से लिखो। तो मैंने अभी अपना नेम एंटर कर दिया और यहाँ पे बायो लिख दिया एंड यहाँ पे एक लिंक भी लगा दिया अपने चैनल का। तो उसके बाद आपको ऊपर की तरफ टिक पर क्लिक करना है। जब यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपका एक स्टेप कंप्लीट हो चुका है। तो एक स्टेप कंप्लीट करने के लिए ये करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे गेट इंस्पायर्ड लिखा हुआ है, तो जब आप यहाँ पे क्लिक करोगे उसके बाद ज्यादा कुछ नहीं करना है। अगर आप इनमें से किसी को फॉलो करना चाहो कर सकते हो, लेकिन ऊपर आप टिक पर क्लिक कर दोगे तो भी काम चल जाएगा। तो दो स्टेप आपके कंप्लीट हो गए। सेकंड वाला बहुत आसान है। थर्ड वाला पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे किसी भी एक पर क्लिक कर देना। किसी भी एक पर मीन्स आपको यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, जहां पे भी आप क्लिक करना चाहो कहीं पर भी क्लिक कर सकते हो। देखो मैं अभी यहाँ पे क्लिक करने वाला हूँ सेकंड वाले पे। तो जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा बस उसके बाद बैक कर दो, कुछ करने की जरूरत नहीं है। ऊपर आपको फिर राइट वाले टिक पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे हमारे तीन स्टेप कंप्लीट हो गए। अब अगला वाला जो है इंट्रोड्यूस योरसेल्फ, तो यहाँ पे आपको अपने बारे में इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा। तो नीचे की तरफ आपको एक पोस्ट करना जरूरी है। सिंपल है भाई, आपको क्रिएट पोस्ट पर क्लिक करना है और जो भी आप पोस्ट करना चाहते हो, फोटो पोस्ट करना चाहते हो, फोटो पोस्ट कर सकते हो। तो अभी मैंने अपने चैनल का लोगो ले लिया। उसके बाद आपको ऊपर नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब अगर आपको यहाँ पे कोई कैप्शन लिखना है तो आप यहाँ पे कोई भी अपने पोस्ट के बारे में लिख सकते हो, अपना फोटो डालोगे, जो भी आपकी मर्जी आए। तो यहाँ पे अभी मैं फर्स्ट पोस्ट लिख देता हूँ। तो इतना लिखने के बाद आपको ऊपर ओके पर क्लिक करना है और नीचे आपको बस शेयर पर क्लिक कर देना है। तो शेयर पर आपने क्लिक कर दिया, आपका पोस्ट हो चुका है। तो भाई अभी मैं अपनी प्रोफाइल पर आ चुका हूं और यहाँ पे हमारे दो पोस्ट हो चुके हैं। तो उसके बाद आप यहाँ पे ध्यान से देखो लिखा हुआ है थ्री ऑफ फाइव। तो अभी हमारे तीन स्टेप कंप्लीट हुए हैं। तो आपको यहाँ पे बस क्लिक कर देना है। यहाँ पे कहीं पे भी क्लिक कर दोगे तो फिर आपके सामने ऐसा आ जाएगा। तो आपको इंट्रोड्यूस योरसेल्फ पे क्लिक करना है, फिर से आपको क्रिएट पोस्ट पर क्लिक करना है। तो यहाँ पे फिर से मैं एक और सेम लोगो पोस्ट कर देता हूँ। तो आपको यहाँ पे पोस्ट करनी पड़ेगी और तो टोटल आपको पांच पोस्ट करनी पड़ेगी। जैसे मैंने यहाँ पे टोटल पांच कर दी, आप चाहो तो अपना फोटो डालना, अलग-अलग फोटो डालना। मैं तो आपको सिर्फ करके दिखा रहा हूँ, इसलिए मैंने पांच की पांच सेम अपलोड कर दिया।
तो अभी यहाँ पे एक स्टेप रहता है, तो वापस से आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे देखो लिखा हुआ है एक्सप्लोर टूल्स एंड इनसाइट, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको बस यहाँ पे क्लिक करना है। तो जब आप क्लिक करोगे ऊपर की तरफ आपको टिक कर देना है। अब इसके बारे में ध्यान से समझो, यहाँ पे पांच के पांच हमारे स्टेप कंप्लीट हो चुके हैं, हमारा Professional Account बन चुका है। तो आपको डन पर क्लिक कर देना है और अपनी प्रोफाइल में आ जाना है। सबसे पहला ऑप्शन आपको क्या मिला कि कोई भी आपके चैनल पर आएगा, मतलब आपके पेज पर आएगा, तो वो यहाँ पे देख लेगा कि आपके इसका पेज का कैटेगरी क्या है। तो यहाँ पे हमने कैटेगरी रखा है भाई वीडियो क्रिएटर। अब यहाँ पे एक और नया ऑप्शन आया, शायद आपने नोटिस कर भी लिया होगा, यहाँ पे लिखा हुआ है प्रोफेशनल डैशबोर्ड, मतलब आप अभी अपना प्रोफेशनल डैशबोर्ड देख सकते हो। तो जब आप यहाँ पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे दिखा देगा आपके फॉलोअर्स के बारे में, रीच कितना जा रहा है। अब यहाँ पे आपको समझ नहीं आएगा, अपनी प्रोफाइल में लेकर चलता हूँ। तो अभी मैं यहाँ पे दूसरी आईडी पर आ चुका हूँ और यहाँ पे ध्यान से देखो क्या लिखा हुआ है, प्रोफेशनल डैशबोर्ड। अब इससे आपको कैसे फायदा उठाना है इसके बारे में देखो। तो जब आप प्रोफेशनल डैशबोर्ड पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे सब कुछ दिखा देगा। तो हमें कितना इंगेजमेंट मिला, कितने फॉलोअर्स मिले, सब कुछ यहाँ पे दिखा देगा। एक तो ये हो गया। अब यहाँ से हम वापस चलते हैं और किसी एक रील पर आपको जाना है। अब इससे पता कर सकते हो कि आपका रील वीडियो वायरल होगा या नहीं। जैसे मैं यहाँ पे इस वाली रील वीडियो पर क्लिक कर देता हूं, तो उसके बाद आपको यहाँ पे थ्री डॉट पर क्लिक करना है। तो यहाँ पे ध्यान से देखो व्यू इनसाइट का एक ऑप्शन आ गया। तो आप व्यू इनसाइट पर क्लिक करोगे तो आप इस रील की इंफॉर्मेशन ले सकते हो। जैसे वायरल कैसे होता आपका वीडियो, यहाँ पे आपका ड्यूरेशन देखो 12 सेकंड का है, सिर्फ 12 सेकंड का है आपका वीडियो। अब नीचे की तरफ ध्यान से देखो, ये आपको बता देगा कि आपका रील वीडियो देखा कितने सेकंड गया, 5 सेकंड। मतलब 12 सेकंड का वीडियो, वीडियो जितने भी व्यूज आए लोगों ने सिर्फ 5 सेकंड देखा एवरेज। तो वीडियो को 12 सेकंड तक नहीं देखा, किसी ने भी पूरा वीडियो नहीं देखा। तो इससे आपको आइडिया लग जाएगा कि आपका रील वीडियो वायरल होगा या नहीं होगा। तो ये रील वीडियो वायरल नहीं होगा क्योंकि 12 सेकंड का वीडियो सिर्फ 5 सेकंड देखा गया, तो क्यों ही वायरल होगा। आपको यहाँ पे यह भी पता चल जाएगा कि ये रील वीडियो आपके फॉलोअर्स के पास कितना रीच गया इसका एंड नॉन फॉलोअर्स के पास गया या नहीं। तो यहाँ पे आपको ये भी पता चल जाएगा। और भी बहुत सारी चीजें हैं, आपको इससे कितने घंटे का वॉच टाइम मिला, तो यहाँ पे देखो 8 घंटे 13 मिनट का वॉच टाइम मिला। हो सकता है आने वाले टाइम में इंस्टाग्राम अपना मोनिटाइजेशन प्रोग्राम लॉन्च करे तो यहाँ पे ये वॉच टाइम हमारा काउंट हो, तो ऐसा हो सकता है क्योंकि भाई यहाँ पे वॉच टाइम दिखाता है। इसका सबसे बड़ा फायदा यह है कि आप वॉच टाइम देख सकते हो, जिससे आपको पता चल जाएगा कि आपका वीडियो वायरल होगा या नहीं होगा। दूसरी चीज, इंस्टाग्राम अकाउंट जब आपका प्रोफेशनल बन जाता है तो आपके इंस्टाग्राम अकाउंट की रीच बढ़ जाती है। एक होता है नॉर्मल अकाउंट, एक होता है Professional Account. तो प्रोफेशनल होने के बाद ही आपके वीडियोस मिलियंस में जाएंगे। जितने भी क्रिएटर हैं, जितने भी आज के टाइम में मिलियंस में व्यूज हैं, जिनके लाखों फॉलोअर्स हैं, सबके भाई Professional Account है, तभी वो इतना ग्रो कर रहे हैं। तो आपकी रील वायरल नहीं होती तो Professional Account अभी बना लो। अब अगर आप अपनी किसी पोस्ट को प्रमोट करना चाहते हो, जैसे ये एक पोस्ट है, तो यहाँ पे देखो लिखा हुआ है बूस्ट पोस्ट। तो आप जब बूस्ट पोस्ट पर क्लिक करोगे तो आप अपनी पोस्ट को बूस्ट भी कर सकते हो professional account बनाने के बाद। लेकिन बूस्ट करने के लिए आपको यहाँ पे पेमेंट करना पड़ेगा। जैसे आपने देखा होगा कभी-कभी हम स्टोरी देखते रहते हैं और किसी और का स्टोरी आ जाता है, ऐड आ जाता है। तो इसी तरीके से आप अपनी इसको प्रमोट भी कर सकते हो professional account बनने के बाद। चार सौ अट्ठारह रुपये, चौरासी रुपये, जितने में भी आप करना चाहो उतने में कर सकते हो। सब कुछ आपको बता देगा कितने दिन तक रहेगा। तो अगर आपको बूस्ट करना है किसी पोस्ट को, आपने बहुत अच्छा बनाया तो आप उसको बूस्ट भी कर सकते हो। एक और इंपॉर्टेंट चीज, आपको ऊपर की तरफ थ्री लाइंस पर क्लिक करना है, सेटिंग एंड प्राइवेसी पर क्लिक करना है। यहाँ पे क्रिएटर टूल्स एंड कंट्रोल का एक ऑप्शन मिलेगा। तो जब आप यहाँ पे क्लिक करोगे, ध्यान से देखो गिफ्ट का ऑप्शन मिल चुका है और यहाँ पे बोनस का ऑप्शन भी मिल चुका है। तो ये अभी सबको तो नहीं मिला, लेकिन professional account बनने के बाद आपको ये सब चीजें मिल जाती हैं। सपोज आने वाले टाइम में इंस्टाग्राम पैसे देने लग गया वीडियो बनाने के, तो भाई सबसे पहले professional account ही देखा जाएगा। और यहाँ पे आपको एक और ऑप्शन मिलता है मोनिटाइजेशन स्टेटस, ये आपका बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। देखो यहाँ पे भी टिक, यहाँ पे भी टिक, यहाँ पे भी टिक, यहाँ पे जीरो, यहाँ पे जीरो, मतलब यहाँ पे जीरो जीरो होना चाहिए। यहाँ पे लिखा हुआ आना चाहिए you are able to monetize. अगर लिखा हुआ आ रहा है you are able to monetize तो समझो आपका अकाउंट एकदम ओके है, आपकी रील वायरल भी होंगी। अब आपको अच्छे अच्छे रील वीडियो बनाने हैं। तो भाई जल्दी से अपना professional account बनाओ और यहाँ पे क्लिक करके junnu ki tech को कर दो सब्सक्राइब, और ऊपर एक वीडियो आ रहा होगा रील वायरल करना सीख लो। तो मैं आप चलता हूँ किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना ध्यान रखें एंड बाय बाय।